और अब वक्त हो गया है कार्यक्रम में आज के मेहमान सेगमेंट का। और मैं आपको बता दूं कि आज के मेहमान में हमारे साथ हैं SANYAM INDURKHYA। जी हाँ दर्शकों, तो मैं आपको ये बता दूं कि जो अ, संयम जी हैं ये साईटेक सोलर कंपनी के डायरेक्टर हैं, क्योंकि आज आज हम सभी राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस मना रहे हैं, तो जो सोलर एनर्जी है वो भी एक एक ऊर्जा, एक प्रकार है ऊर्जा का। और आज हम उनसे इसी बारे में जानेंगे कि सोलर एनर्जी पे वो क्या काम कर रहे हैं, कैसे काम कर रहे हैं, कैसे वो उसको संरक्ष उसका संरक्षण करते हुए इसे उपयोग में लेकर आ रहे हैं और हमको भी वो गाइड करेंगे कि ये काम हम भी कैसे कर सकते हैं। तो बिल्कुल आइए स्वागत करते हैं संयम जी का। संयम जी, बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में आपका।
मैं नमस्कार सभी दर्शकों को नमस्कार, और मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ और मैं आपको धन्यवाद दूंगा कि दूरदर्शन ने आज इतना अच्छा एक इनिशिएटिव लिया, इतने अच्छे दिन और एक इतना अच्छा इनिशिएटिव लिया, तो thank you so much for inviting.
जी। आज इतने अच्छे दिन यानी कि ऊर्जा संरक्षण के दिन हम आप सभी को बता रहे हैं कि ऊर्जा संरक्षण कैसे किया जा सकता है ऊर्जा संरक्षण दिवस के दिन। बिल्कुल, तो सबसे पहले तो संयम जी मैं चाहूंगी कि आप हमारे दर्शकों को बताएं कि क्या कार्य आप कर रहे हैं।
अ, मैं भोपाल बेस्ड हमारी सोलर की कंपनी है। हम लोग पिछले आठ वर्षों से सोलर इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं और आफ्टर कंप्लीटिंग मतलब अपना इंजीनियरिंग कंप्लीट करने के बाद तुरंत मेरे मन में था कि कुछ मुझे एनर्जी सेक्टर में काम करना है, तो एक अपॉर्चुनिटी लाइफ में मिली कि सोलर एनर्जी हमारे पास नेचर है और हमारे मध्य प्रदेश की बात करूं, इंडिया की बात करूं, बहुत अच्छा solar radiation है।
जी।
और मैं आपसे बात करूं, जब से ये धरती का निर्माण हुआ है, जब से सृष्टि का निर्माण हुआ है, तब से लेके आज तक हम सोलर एनर्जी को यूज़ करते आ रहे हैं। तो आज हम उससे भी बिजली का उत्पादन कर सकते हैं और हम अपने घरों में और छोटी-छोटी चीज़ों में बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं। तो ऐसे एक धीरे-धीरे एक प्लान किया कि सोलर इंडस्ट्री में कुछ काम करना है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, कोई भी इंडस्ट्री में अगर आपको काम करना है तो अगर गवर्नमेंट उसको सपोर्ट कर दे तो वो इंडस्ट्री में बहुत अच्छा आप काम कर सकते हैं। तो डेफिनेटली सोलर इंडस्ट्री में गवर्नमेंट भी बहुत अच्छा इनिशिएटिव काफ़ी सपोर्ट कर रही है। तो इसके हिसाब से मैंने धीरे-धीरे काम चालू किया और आज आठ वर्षों से मैं काम कर रहा हूँ। और भोपाल में ही बात करूँ तो लगभग दो हज़ार से ज़्यादा घरों को हम सोलराइज कर चुके हैं, जिनके बिजली के बिल काफ़ी कम हो चुके हैं सोलर लगाने के बाद।
जी बिल्कुल, संयम जी ने जैसे कि कहा कि उन्होंने बताया कि भारत में कितना अच्छा मतलब जो सोलर एनर्जी यानी कि सूर्य सौर ऊर्जा का जो स्रोत है वो मतलब जो हम अगर मैं आपको बत, ये बताऊं कि भारत एक ऐस, ऐसा देश है जहां पर 300 दिन से ज़्यादा हमें सीधी धूप मिलती है, तो बिल्कुल भी गलत नहीं है और इसलिए हमें इस ऊर्जा के स्रोत के बारे में सोचना चाहिए और इसके इसको हम कितना संरक्षित करके इसका ज़्यादा से ज़्यादा कितना उपयोग कर सकते हैं, इस ओर भी हमें पहल करनी होगी। और कैसे करनी होगी ये आज संयम जी हमें बताने के लिए स्टूडियो में है। तो संयम जी, कैसे सोलर प्लांट्स को आप इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, कैसे लोगों तक आप पहुंचा रहे हैं, इस बात को कैसे गाइड कर रहे हैं आप?
बिल्कुल मैम, मैं एक आपको एक केस लेता हूँ। अ, जैसे मान लीजिए कोविड के बाद से मैक्सिमम वर्क फ्रॉम होम का कल्चर ज़्यादा चालू हो गया, हमारे कंजम्पशन पैटर्न चालू हो गए।
जी।
आजकल लोग अपने जो सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं वो घरों में कर रहे हैं, क्योंकि आज मैं नए नए घरों में जाता हूँ जो अपना घर बना रहे हैं, वो घर नहीं एक आई थिंक सारी चीज़ें फैसिलिटी वहाँ पे आपको स्विमिंग पूल भी मिल जाएगा, होम थिएटर भी मिल जाएगा, तो कंजम्पशन काफ़ी बढ़ता जा रहा है।
हम्म।
तो अब जब कंजम्पशन बढ़ेगा तो सब लोग परेशान होंगे अपने बिजली के बिल से। आज एक नॉर्मल घरों के भी टू बी एच के घर का पाँच से छः हज़ार रुपये का एवरेज बिजली का बिल आता है, लेकिन अगर वो कस्टमर अपने घर पे वो सोलर प्लांट अपने घर पे लगाते हैं तो एक तीन किलोवाट का प्लांट लगाने से लगभग तीन से चार हज़ार रुपये महीने का बिल आपका कम हो सकता है। जो सोलर पैनल होते हैं उसकी वारंटी पच्चीस साल की रहती है, तो एक बार का इन्वेस्टमेंट रहता है सोलर प्लांट लगाने में, लेकिन लाइफ टाइम तक का आपका इसको आप एनर्जी यूटिलाइजेशन कर सकते हैं। तो ये नेट मीटरिंग बेस्ड सिस्टम है, सोलर से जो भी बिजली बनती है पहले आपके घर में यूज हो जाती है, अतिरिक्त बिजली आप एमपीबी को दे भी सकते हैं। तो आपके घर में मीटर चेंज हो जाता है। जो हमारे घर में मीटर है वो सिंगल डायरेक्शनल मीटर है। जब आप सोलर प्लांट लगाते हैं तो ये मीटर चेंज होकर net meter bi directional meter में लग जाता है, जिसमें इंपोर्ट और एक्सपोर्ट दोनों करने की फैसिलिटी रहती है और गवर्नमेंट इसको काफ़ी सपोर्ट भी कर रही है। तो ये नेट मीटरिंग बेस्ड सिस्टम मैं सबको सजेस्ट करता हूँ कि आप ये सिस्टम अपने घर पे यूज़ करें, क्योंकि आज नहीं तो कल आपको सोलर एनर्जी पे जाना ही पड़ेगा।
बिल्कुल, जिस तरीके से आंख मूंद कर हम जिस दिशा में बढ़ रहे हैं और जो हमारे प्राकृतिक जो जो चीज़ें, जो संसाधन है, नॉन रिन्यूएबल एनर्जी जिस तरह हम यूज़ कर रहे हैं, भविष्य में आने वाले समय में हमें ज़रूरत पड़ेगी कि हम स्विच कर जाएं इन प्राकृतिक चीज़ों पर।
जी।
संयम जी, जैसे कि आपने कहा कि net metering, right, net metering, तो दर्शकों अब बात सिर्फ यहाँ तक सीमित नहीं रह गई है कि आपको अपने बिजली का बिल देना है, अब आप उस बिजली के बिल को बचा कर बचा भी सकते हैं और उसके आगे भी बात आ गई है कि आप बिजली सरकार को दे भी सकते हैं, तो इससे अच्छा और क्या होगा। चाहूँगी कि बहुत सारे लोगों से आपका मिलना होता होगा, क्या देखने में आता है, लोग कितने अवेयर हैं सोलर एनर्जी को लेकर?
बिल्कुल मैम, मैं आज देखता हूँ तो बहुत से लोगों को यही नहीं पता रहता है कि सोलर से आप बिजली भी बना सकते हैं और आप अपना बिजली का बिल भी कम कर सकते हैं। क्योंकि आज आप देखेंगे सबको ये पता है कि सोलर कुकर हमने भी बचपन में यूज़ किया, सोलर कुकर सबको पता है कि सोलर से खाना बनता है।
जी।
सोलर वाटर हीटर भी लोगों को पता चल गया कि सोलर से पानी गर्म होता है, लेकिन बहुत कम लोगों को ये पता है कि सोलर से बिजली भी बनती है। कुछ लोगों को पता है सोलर से बिजली बनेगी और बैटरी में स्टोर करना पड़ेगा तो कॉस्टिंग काफ़ी बढ़ जाएगी, लेकिन बहुत से कम लोगों को ये पता है कि सोलर में कोई भी बैटरी नहीं लग सकती। नेट मीटरिंग बेस्ड सिस्टम में सोलर से बिजली बन के आप अपने घरों में यूज़ करिए, बची हुई बिजली आप एमपीबी को दे भी सकते हैं। तो ये बहुत ही एक अवेयरनेस प्रोग्राम काफ़ी आपके दूरदर्शन के माध्यम से काफ़ी लोगों को ये समाचार भी जाएगा कि आप अपने घरों पे भी ये सिस्टम लगा सकते हैं और हम लोग जो एक मैसेज आप सभी को देना चाहूँगा, अगर मैं किसी से भी बोलूँ आज की डेट में जो बिजली का उत्पादन हो रहा है वो कोयले के power plant, thermal power plant से हो रहा है। मैं किसी से भी बोलूँ क्या आप अपने घर में एक थर्मल पावर प्लांट लगाना चाहेंगे जहाँ से कोयला बर्न हो रहा है और पोल्यूशन हो रहा है? कोई भी नहीं चाहेगा। लेकिन सोलर पावर प्लांट नेचर से हम यूज़ करके हम इनडायरेक्टली नेचर को बिल्कुल भी पोल्यूशित नहीं कर रहे हैं, प्रदूषित नहीं कर रहे हैं, तो हम ये सोलर पावर प्लांट को बिल्कुल अपनाना चाहिए। क्योंकि आज जो इंसान की दो समस्या है, एक बढ़ता हुआ बिजली का बिल और पेट्रोल और डीजल के रेट। तो हम लोग आज गाड़ियाँ इतनी सारी यूज़ कर रहे हैं, आने वाले टाइम पे आप देख रहे हैं कि इलेक्ट्रिक व्हीकल का भी काफ़ी उपयोग होगा। तो इलेक्ट्रिक व्हीकल का उपयोग होगा, अगर मैं अपने घर में इलेक्ट्रिक व्हीकल यूज़ कर रहा हूँ तो डेफिनेटली उसको चार्ज करना पड़ेगा, तो फिर मेरा बिजली का बिल बढ़ेगा।
जी।
तो उसको भी कम करने के लिए सोलर और इलेक्ट्रिक व्हीकल दोनों ही एक हमारे पर्यावरण को काफ़ी हद तक बचाने में कारगर साबित होगी।
बिल्कुल, हम हमारे दर्शकों को ये तो बता रहे हैं कि हमें ये ऐसा करना चाहिए, लेकिन उनको हम आप ये भी बताइए कि किस तरह से वो ये कर सकते हैं, कैसे मतलब ये जो सोलर पैनल्स हैं अगर किसी को इम्प्लीमेंट करना है, लगाना है, तो वो कैसे लगा सकते हैं?
जी।
किसी खास ट्रेनिंग की ज़रूरत है या फिर आम आदमी कुछ कुछ स्टेप्स को फॉलो करके या कुछ प्रयासों से ही ये चीज़ का उपयोग कर सकता है?
देखिए मैम, आज मुझे भी आठ साल हो गए, मैंने भी इस इंडस्ट्री में काम करना चालू किया because it's a technical field. आप बिजली का उत्पादन कर रहे हो, तो सबसे पहली चीज़ अगर आपके अंदर इंटरेस्ट है मुझे सीखना है, तो हम लोग ने इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए हमारे इंडिया का number one training institute Bhopal में अवेलेबल है सोलर का। आप केवल गूगल पे या यूट्यूब पे भी लिखेंगे सोलर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट भोपाल, तो आपको हमारा सबसे पुराना ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट मिलेगा। यहाँ पे वो लोग आते हैं जिनको इस इंडस्ट्री में अपना बिजनेस शुरू करना है, जॉब करनी है, सीखना चाहते हैं, तो वो लोग हमारे यहाँ पे ट्रेनिंग करने आते हैं। हम उनको पूरा प्रैक्टिकल नॉलेज प्रोवाइड करते हैं, ट्रेनिंग देते हैं, और फिर क्योंकि ज्ञान लेके आप काम करेंगे तो बहुत अच्छे से कर सकते हैं, कोई भी फील्ड में आप काम करें। तो आपको ट्रेनिंग करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप लगा सकते हैं। और अगर आपको ट्रेनिंग नहीं करना, आपको किसी से लगवाना है, तो ऑथराइज्ड वेंडर बहुत सारे हैं, आप उनसे लगवा सकते हैं।
जी, क्योंकि ये टेक्निकल बैकग्राउंड की बात हो जाती है, क्योंकि हर कोई टेक्निकल बैकग्राउंड को बिलोंग नहीं करता, तो क्या जैसे आपने बताया ट्रेनिंग, तो क्या कुछ ट्रेनिंग प्रोग्राम्स भी आप चलाते हैं?
जी। अ, बिल्कुल मैम, हमारा एक फाइव डेज़ प्लस ट्वेंटी डेज़ का प्रैक्टिकल ट्रेनिंग प्रोग्राम भी होता है भोपाल में। और अभी मैं आपको बताऊं सोलह दिसंबर से ही हमारा बैच चालू होने वाला है, जिसमें ऑल ओवर इंडिया से लोग भोपाल आ रहे हैं। महाराष्ट्र, गुजरात, पंजाब, हर जगह से लोग भोपाल आते हैं ट्रेनिंग करने के लिए, जिनको सीखना है सोलर में।
जी।
तो हमारे पास लोग आते हैं भोपाल, सोलर, इलेक्ट्रिक व्हीकल और लिथियम आयन बैटरीज पे हम पूरी ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं। हमारा रिकॉग्नाइज ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है और इंडिया का नंबर वन ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट भोपाल में अवेलेबल है।
जी, तो देखिए ये सब ट्रेनिंग आप दे रहे हैं, आपकी भी जर्नी कभी ना कभी कहीं ना कहीं से शुरू हुई होगी, आपने भी कहीं से सीखा होगा।
जी।
तो कॉल जैसे कि आपने बताया कि आप टेक्निकल बैकग्राउंड से हैं, तो क्या ये कॉलेज के दिनों से ये ट्रेनिंग शुरू हो गई थी या पर्टिकुलर आपने कहीं जाकर इन सब चीज़ों की ट्रेनिंग ली?
मैम एक्चुअली जब मैंने इस इंडस्ट्री में काम चालू किया था तो मुझे भी उस टाइम पे पता नहीं था। मेरे जस्ट फादर अब हमारा नया घर बना था, वाटर हीटर लगवा रहे थे, तो being from the engineer background उन्होंने मुझसे पूछा तुम्हें पता है इसकी वर्किंग कैसे होती है?
तो मैंने कुछ भी घुमा फिरा के जवाब दे दिया। तो मेरे फादर ने बोला एक बार पढ़ के आओ। तो मैं जब पढ़ने गया तो मुझे उसमें इंटरेस्ट आया कि यार ये तो मेरे बैकग्राउंड की चीज़ है। तो मैंने धीरे धीरे एक्सप्लोर किया और मुझे धीरे मतलब एक होता है अपॉर्चुनिटी, अगर आपकी जहाँ चाह है वहाँ राह अपने आप मिल जाती है।
बिल्कुल, जी।
तो मुझे एक आईआईटी बॉम्बे की राह मिली थी, मेरे गुरु हैं डॉक्टर चेतन सिंह सोलंकी सर। तो मुझे वहाँ पे जाने का मौका मिला और दो साल मैं वहाँ पे काफ़ी रिसर्च एंड डेवलपमेंट का मैंने सोलर पे काम किया। तो वहीं से मेरी लाइफ में एक टर्निंग पॉइंट आया। तो मुझे ये लगा कि जो नॉलेज मेरे पास है वो नॉलेज और भी लोगों तक आगे सर्कुलेट हो, ताकि हम पर्यावरण को मिलके आगे बचा पाएँ और साथ ही साथ बिजनेस अपॉर्चुनिटी, रोजगार अपॉर्चुनिटी और भी लोगों को इस इंडस्ट्री में नॉलेज मिले और इस इंडस्ट्री में लोग बाग अपना करियर बनाएं।
बिल्कुल, जब कोई हम अच्छा कार्य करने के लिए आगे बढ़ते हैं तो उसमें सिर्फ वो एक राह नहीं होती, और भी अलग-अलग राहें अपने आप जुड़ती जाती है। ये खास बात होती है किसी अच्छे कार्य की। जैसे कि काफ़ी जो आपने कार्य शुरू किया ये बहुत डिफरेंट था आज से जिस समय में आपने शुरू किया था, एक तो उस वक्त तो ये एकदम ही एक इनोवेटिव एक नया आइडिया था।
जी। जी।
तो कैसा, अ, पेरेंट्स का रिएक्शन था जब आपने उनके सामने इच्छा रखी कि मुझे ये करना है, कैसा सपोर्ट आपको इस कार्य में उनका मिला?
बिल्कुल मैम, बहुत ही अच्छा सवाल आपने किया, क्योंकि कोई भी कार्य करना है आपको और ख़ासतौर से बिज़नेस करना है तो फैमिली का अगर सपोर्ट ना रहे तो आप काम बिल्कुल भी नहीं कर सकते।
हम्म।
अ, तो मेरे को हम लोग का ऑलरेडी प्रिंटिंग एंड पब्लिकेशन का बिज़नेस है। तो मेरे फादर ने मुझे बोला जो तुम्हारा अंतरात्मा बोले, जिसमें तुम्हारा इंटरेस्ट है करने की, तुम करो, पूरा परिवार का पूरा सपोर्ट रहेगा। तो मेरे फादर, मेरी मदर, सबने, पूरी परिवार ने पूरा सपोर्ट किया मुझे जहाँ जहाँ, क्योंकि मैंने कोई भी ये काम करने के लिए काफ़ी नॉलेज ली, क्योंकि गुजरात भी गया, हर जगह जग गया, राजस्थान गया, दिल्ली गया, मुंबई गया, हर जगह से नॉलेज लेके आया, फिर काम चालू किया।
जी।
क्योंकि मेरे फादर ने डायरेक्टली एक चीज़ बोली थी, कोई भी इंडस्ट्री में काम करना है पहले उस इंडस्ट्री की नॉलेज ले लो फिर काम करो, क्योंकि आप किसी पे डिपेंडेंट रहोगे, कल के रोज आपकी जो टीम है वो छोड़ के जाती है या कुछ भी चीज़ होती है तो आप उन पर डिपेंडेंट हो, आपका काम रुक जाएगा।
जी।
लेकिन आज आपके पास ज्ञान है, आपके पास नॉलेज है, तो आप अपने जैसे डुप्लीकेट कॉपी और भी बना सकते हो। तो इसलिए मैंने धीरे धीरे मेहनत की, चालू किया काम, नॉलेज ली और इस इंडस्ट्री में आगे किया। मेरा पूरा एजुकेशन क्वालिफिकेशन ही सोलर पे। और मैं जितने भी यंगस्टर हमसे आज जुड़े हुए उनको मैं ये बोलना चाहूँगा कि आप solar industry, electric vehicle industry, lithium ion batteries पे आप इस पे काफ़ी काम करें।
बिल्कुल।
अगर आप इंजीनियरिंग कर रहे हैं तो अपने प्रोजेक्ट्स पे इस पे फोकस वे में काम करिए, क्योंकि फ्यूचर इसका बहुत अच्छा है। गवर्नमेंट बहुत अच्छा सपोर्ट करिए और लॉन्ग टर्म का फ्यूचर इसमें 2040-2050 तक का फ्यूचर बहुत ब्राइट है।
बिल्कुल, और अगर मैं कहूँ कि आने वाले वक्त में जो सोलर एनर्जी है ये एक गेम चेंजर की तरह आ, सामने आने वाली है। और दर्शकों, जो सोलर एनर्जी है वो सामान्य जीवन से लेकर उद्योगों तक भी ये एक अहम भूमिका के रूप में आने वाली है आगे आने वाले भविष्य में। अ, संयम जी, जाते जाते एक छोटा सा एक मैसेज हमारे, संदेश हमारे दर्शकों के लिए दो लाइंस का।
आ, मैं बस आप सभी को ये कहना चाहूँगा कि ये पर्यावरण है, हमें ही इसके बीच में रहना है। आज सब लोग क्या करते हैं कि आ, देखते हैं कि यार हम कहीं एक ग्रीन एरिया में जाना है, ग्रीनरी सिटी में घूमने जाना है, केरला जाना है। तो आज हमारा मध्य प्रदेश है, हमारा पूरा भारत है, भारत को ग्रीन एनर्जी में प्रमोट करें।
सोलर एनर्जी, रिन्यूएबल एनर्जी को प्रमोट करें और एनर्जी कंजर्वेशन पे बिल्कुल ध्यान दें, क्योंकि हमें आने वाली पीढ़ी को भी कुछ गिफ्ट विरासत में दे के जाना है।
बिल्कुल। देकर जाना है। बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद संयम जी कार्यक्रम में अपना समय देने के लिए और इतना अच्छा गाइडेंस भी हमारे दर्शकों को देने के लिए। उसके साथ साथ प्रकाश जी आपके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद हमारे दर्शकों का मनोरंजन करने के लिए।
जी। जी जी।
तो दर्शकों, उम्मीद करती हूँ कि आज का हमारा ये कार्यक्रम आप सभी को पसंद आया होगा। जाते जाते एक बात कहना चाहूँगी कि देखिए, छोटे-छोटे बदलाव कुछ बहुत कुछ बड़ा भी करने की हिम्मत रखते हैं। बस वो छोटे से बदलाव हमें हमारे जीवन में लाना है। वो छोटे-छोटे से बदलाव समय के साथ हम अपने जीवन में ला सकते हैं और उसको लाने से सबसे ज़्यादा राहत हमको ही मिलने वाली है। अगले अंक में आप सभी से फिर से मिलना होगा। मुझे अनुमति दीजिए। नमस्कार।